सो फ्रेंट्स आज हम बनाने वाले हैं मोबाइल कवर मोबाइल कवर ये जैसे आप देखिए हम इसी तरह का एक मोबाइल कवर बना के दिखाएंगे आपको और इस मोबाइल कवर को बनाने के लिए हमें जो जो चीजों की जुरूरत है वो मैं आपको explain कर देता हूँ सबसे first of all हमें need है एक printer की printer हम अपने लिए हम use कर रहें sublimation ink के साथ printer L805 ये printer हम use करेंगे और secondly ये machine ये हमारी 3D machine है 3D machine में हम heat के लिए हम इसको use करेंगे और finally friends से ये इस तरह के हमारे unprinted plain cover आते हैं ये देखिया इन covers पे हम print करेंगे इनके उपर proper coating होती है इन पर हम print करेंगे और इनको print करने के लिए ये aluminium की dye आती है इस dye को हमें इस cover के अंदर set करना होता है proper ताकि lose ना रहे अगर lose रहेगा तो हमारा cover proper नहीं डाई में जो set नहीं आ पाएगा so friends ये हमारा PC है हम PC में पहले design करेंगे अपने photo को net design दिखा देता हूँ आपको time बच जाए इसके लिए हमने ये design proper कर रखा है अपना ready हमने कर रखा है ये design ये दिखा देता हूँ ये हमने dimension ले रखा है cover का इसके उपर हमारे sensor आएंगे ये आप देख पा रहे हैंगे जैसे sensor camera ये वाली चीज़े इस पर आएंगी और इसको हमने यहाँ पर set कर दिया अब हम इसको print को flip करेंगे flip करके और print command देंगे सो प्रेंटर से अब हमारी print निकलेगा ये हमारा sublimation paper हम इसमें use करेंगे एक print तो हमारा पहले निकल चुका है और ये print हमारा निकालना start हो गया है लिप मनकर दिया कर तिंकर दिया था दिन सो फ्रेंट्स अब ये देख पा रहे हैं हमारा print आ चुका है अब हम इसको cutting करेंगे इसको proper cutting करने के बाद अब हम इसको जो इसका बोड़न नमपर था सो फैंट्स ये हमारी machine है sublimation machine और ये इसके power buttons है इसको दबाने से power हमारी own हो जाती है और ये इसके दो element होते हैं heat press machine में और दोनो element अब हमारे start हो चुके हैं heat करने के लिए और अभी temperature present time पे 116 degree Celsius ये हमें measure कर रहा है और ये नियर अबाउट 290 के आसपास ये हमेंने इसको machine को set कर रखा है तो हमने gloves कर यूज करना परता है और ये हमने अभी इसमें लगा दिये machine में दो पूनो अपने cover और अब हमें इसको vacuum वाला button प्रेस करेंगे vacuum वाले button प्रेस करने से क्या होगा कि हमारे जो भी cover होंगे वो प्रोपर एक vacuum की help से अब हम इसके उपर आ जाएंगे हमारे को और जो अमारे print है वो इसके साथ attach होके और heat के कारण ये इसके उपर आ जाएंगे तो अब हम इसे timing start कर देते हैं ताइमिंग इसके अंदर हमने 9 मिनिट की set कर रखी है so friends अब हम 9 मिनिट के बाद देखते हैं कि कैसे अब हमारे cover आते हैं so friends अब हम इन covers को निकालेंगे after 9 मिनिट जो हमने time दिया था so friends अब देखते हैं कि कैसा हमारे cover है कैसे बन चुके हैं so friends देखिए अब हम इन covers को ऐसे थोड़ा सा round circle में गुमा देते हैं ताकि यह इसकी पकड जो है अपने phone पे अच्छी तरह बन जाए so this is our second cover इसको भी हम ऐसे ही करेंगे so friends यह अब हमारी cover दोनों बनकर ready हो रुखे अब हम अपनी machine को ऐसे ही rest position में ओफ कर देते हैं so finally friends आपको हमारी covers कैसे लगी आप हमें comment section में बताएं अगर हमसे आप cover बनवाने में interested हैं तो आप हमें दिये गए नीचे number पर हमें call करके या फिर whatsapp करके आप हमें cover का model number और photo जो उस पे आपने लगवाना है वो आप हमें whatsapp कर सकते हैं और अगर आप out of city हैं तो हम आपको courier के facility भी आपको प्रवाइड करके देंगे तो प्रेंज प्रेंड की पित लाइब शेयर सब्सक्राइब थैंक यू फोर वचिग अवे नाइस प्रवाचिग एंडर कर दो